Hey everyone, welcome back. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Instant Khoya बनाने की रेसिपी। Instant Khoya या इंस्टेंट मावा आप इसे बोल सकते हैं। इसे बनाने के लिए आपको लगेंगे सिर्फ तीन से चार मिनट और सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स हम इसमें यूज़ करेंगे। हमारा फर्स्ट इंग्रेडिएंट है एक कटोरी milk powder, वो आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। और सेकंड इंग्रेडिएंट है हाफ कटोरी full cream milk with cream. इसे बनाने के लिए आप कोशिश करें कि नॉन स्टिक पैन ही यूज़ करें। तो एक नॉन स्टिक पैन में आप हाफ कटोरी मिल्क डाल दीजिए। अब जब यह मिल्क बॉईल होने लगे तो आप इसमें एक कटोरी milk powder डालकर इसे अच्छे से मिक्स करिए ताकि कोई भी लम्स ना रहें। गैस की फ्लेम आप मीडियम टू लो रख सकते हैं और इसे कंटिन्यू स्टर करते रहें तो आप देखेंगे कि इसके सारे लम्स ख़त्म हो जाएंगे और एक से दो मिनट बाद यह थिक कंसिस्टेंसी में चेंज होने लगेगा। पर स्टिल हमें और ज़्यादा थिक मावा चाहिए तो हम इसे अभी भी पकाते रहेंगे। अब आप देखिए कि तीन मिनट पूरे हो गए हैं और ये मावा हमारा थिक होने लगा है। इस कंसिस्टेंसी में आने के बाद हम इसे एक मिनट और पकाएंगे और ये लीजिए आपका इंस्टेंट मावा खोया बनके तैयार है। इस खोए का यूज़ आप किसी भी तरह की मिठाई, गुलाब जामुन, गुजिया बनाने के लिए कर सकते हैं। Thanks for watching. Subscribe कीजिए मेरे चैनल को to get best home remedies and food recipes. See you in next video.